मंगलवार का पवित्र दिन है और गुप्त नवरात्रि का दूसरा दिन। कुल मिलाकर बहुत सारे दुर्लभ सहयोग हो रहे हैं। इस दिन किए गए कोई भी कार्य बहुत सारा सुख प्रदान करते हैं। इस वीडियो में आप सभी को बहुत सारे सरलतम उपाय जानने समझने को मिलेंगे, जो आप बहुत सरलतम तरीके से अपने घर के आसपास ही कर लेंगे और जीवन में आप सब कुछ प्राप्त कर लेंगे। हनुमान जी महाराज हमारे आसपास चमत्कारी देवता शक्तिपुंज के रूप में विराजमान है। जो भी भक्त उन्हें पुकार लेता है, एक बार में उस भक्त की मनोकामना पूर्ण कर देते हैं बालाजी महाराज। तो पहला उपाय आप सभी को लौंग का करना है। गुरुजी कहते हैं आप सभी अगर हनुमान जी महाराज के मंदिर में दीपक लगा रहे हैं तो उसमें लौंग का जोड़ा समर्पित कीजिएगा। साथ ही एक विशेष उपाय है जो अपने आप में जीवन के सभी सुखों को प्रदान करने वाला है, वह इस तरह से है। आप सभी को अपनी मनोकामना बोलते हुए, आपने यह उपाय कई व्यक्तियों को करते हुए हनुमान मंदिर में समर्पित करते हुए देखा भी है। आपने 108 लौंग ले लेने हैं, मात्र ले, लौंग लेने हैं 108, ठीक है। 108 की संख्या अपने आप में परिपूर्ण मानी जाती है। 108 लौंग लेते हुए उन्हें अपने हाथों से लाल धागे में पिरो लेना है, अर्थात माला के स्वरूप में बना लेना है। जब भी जो भी लौंग आप पिरोएंगे ना लाल धागे में, मौली में, क्योंकि आज का रंग लाल ही माना जाता है, तो उसमें जो है अपनी मनोकामना भी जरूर से बोलेंगे और इस लौंग की माला को लेकर हनुमान जी महाराज के मंदिर में चले जाएं। सबसे पहले वहाँ पर आप सभी को एक जैसा मैंने बताया, चाहे तो आटे का दीपक बनाएं क्योंकि यह मनोकामना पूर्ति का माना जाता है, चाहे तो माटी का बनाएं, यह भी सर्वश्रेष्ठ है, चाहे तो चौमुखा बनाएं, चाहे तो सामान्य बनाएं। उसमें या तो तिल्ली का तेल या चमेली का या सरसों का तेल भरे, बहुत शुभ माना जाता है और यह दीपक आप प्रज्वलित कर दें। इसमें भी आप चाहे तो लौंग का जोड़ा समर्पित कर सकते हैं, आपकी इच्छा है। अब यह जो लौंग की माला अपने अपनी मनोकामना बोलते हुए 108 लौंग की माला है, उसे हनुमान जी महाराज के गले में धारण करवा देने से जीवन के सभी जो रोग दोष है वह कट जाते हैं, मनोकामना पूर्ति के योग बनते हैं, जीवन में आ रही सभी अड़चनें दूर होते हुए भाग्य उदय होता है। लगता है सरकारी नौकरी में पदोन्नति नहीं है, किसी भी तरह से नौकरी रोजगार के अवसर ही नहीं है, व्यापार में वृद्धि नहीं है, संतान प्राप्त नहीं है या रोग कर्ज बढ़ रहा है, तो सरल सा उपाय आप सभी को बहुत सारा सुख प्रदान करने वाला है। तो आज रात्रि तक जब भी आपको समय मिले ना, यह सरल सा उपाय आप कर लीजिएगा, बहुत सारा सुख आपको मिलने वाला है। पहला उपाय इस तरह से है। दूसरा उपाय देवी माँ का है, क्योंकि गुप्त नवरात्रियों का दूसरा दिन चल रहा है ना, तो आप सभी ने अभी तक यह सरल सा कार्य नहीं किया है तो इस कार्य को कर लीजिएगा। आप सभी पति पत्नी आपसी प्रेम के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। साथ ही अगर बच्चों के लिए भी कर रहे हैं तो उनका भी स्मरण करते हुए कर सकते हैं। मन चाहे विवाह के लिए, कुल मिलाकर सभी कामनाओं के लिए यह सरल उपाय कहा जाएगा। आप सभी को ले लेना है मक्खन, ठीक है। थोड़ा सा मक्खन घर पर भी होता है, जो गाय वगैरह रखते हैं उनसे लेकर आइए या बाजार से भी ला सकते हैं। लाल झंडा लेकर आना है, झंडा ज़्यादा महंगा नहीं आता है, झंडा अर्थात ध्वजा भी कहा जाता है, जिसे अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग चीज़ें कही गई हैं।
उसमें आप सभी को मक्खन लगा लेना है। जो अपनी मन की बात है वह कहते हुए कि हे माता रानी, आपको गुप्त नवरात्रि के दिव्य दिनों में विशेष उपाय कर कर प्रसन्न करने का प्रयास कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मेरी मनोकामना शीघ्र पूर्ण करें, मेरे कष्ट मिटाएं, ऐसा कहते हुए मक्खन जो है झंडे में लगाकर आपको देवी माँ के किसी भी मंदिर में यह जो है लगवा देना है। यकीन मानिए आपके घर की ध्वजा अर्थात आपके घर में चार चाँद लगेंगे, कहने का अर्थ है आपका जीवन उज्जवल होगा, आपके भविष्य उज्जवल होंगे, माता रानी आपके हमेशा साथ रहेंगी। तो इस उपाय को भी आज आप जो है दिव्य मंगलवार के दिन कर सकते हैं। यकीन मानिए आपके जीवन में बहुत सारा सुख आप प्राप्त करने वाले हैं। परिवार का एक भी सदस्य करेगा ना, सभी को इसका सुख प्रदान होगा ही। तो यह दूसरा उपाय है जो अपने आप में अद्भुत है। तीसरा उपाय 108 बत्ती का दीपक बनाने का है। गुरु जी कहते हैं जब परिवार टूट रहा हो, भाई भाई में नहीं बन रही हो, देवरानी जेठानी में नहीं बन रही हो, या बच्चे जो है कहीं ना कहीं चिड़चिड़ कर रहे हैं, किसी ना किसी तरह से परिवार में कलह कलेश रहता है, अशांति का माहौल है, तो यह उपाय प्रत्येक महिला पुरुष को जो चाहे वह कर सकता है। खेवनिधि के भाव से, खेवनिधि जो कि परिवार को जोड़ने का कार्य करती है, ऐसे में खेवनिधि का भाव करते हुए 108 बत्ती का एक दीपक बना लेना है। देखिए कई बार सवाल आता है, दीदी 108 बत्ती का कैसे दीपक बनता है? मैंने इससे पहले आपको वीडियो भी दिया है कि 108 बत्ती का दीपक कैसे बनता है। वह सिर्फ पाँच मिनट भी नहीं लगते 108 बत्ती का दीपक बनाने में। कच्चा सूत मिलता है ना बाजार में, उसे उंगलियों की मदद से लपेटकर 108 बत्ती का दीपक सिर्फ पाँच मिनट में आपको प्राप्त हो जाएगा। इसे लेकर खेवनिधि के भाव से हनुमान जी महाराज के मंदिर में चले जाए, 108 बत्ती का दीपक वहां पर आपको प्रज्वलित कर देना है और अपने परिवार के उज्जवल भविष्य की मनोकामना भी आप सभी को जो है मांगनी है। इस तरह से यह सरल से उपाय है। आप चाहें तो आज हनुमान जी के मंदिर में आवश्यक रूप से पान का बीड़ा समर्पित करवाते हैं तो नौकरी लगती है, विवाह होता है और रोग कर्ज जो है मुक्त होता है। तो पान का बीड़ा बाजार में मिलता ही है, मीठा पान, उसे लेकर आप सभी आवश्यक रूप से हनुमान जी के मंदिर में समर्पित करवाएं। निश्चित ही आपको बहुत सारा सुख मिलने वाला है। साथ ही बहुत अधिक कर्ज है, बहुत अधिक जो है परेशानियां बढ़ रही है, तो आज के दिन लौंग का यह उपाय भी अपने आप में दिव्य होगा। बट वृक्ष की जड़ में बटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए जो व्यक्ति लौंग का जोड़ा भोग स्वरूप समर्पित कर देता है, गुरुजी कहते हैं एक चुटकी में उसका कर्ज जो है जो है पूर्ण रूप से खत्म हो जाता है। लौंग का जोड़ा ले लीजिए, बट वृक्ष के नीचे चले जाएं, पानी समर्पित करें और दीपक लगाएं। फिर या तो पानी के जो जल का पात्र है उसके अंदर ही लौंग का जोड़ा डाल दीजिए, या सामान्य तौर पर लौंग का जोड़ा जो है बट वृक्ष की जैसा आपको सही लगे उस तरह से आप समर्पित कर देते हैं तो आपके नौकरी के योग बनते हैं और साथ ही आपके जो है रोग कर्ज, विशेष रूप से कर्ज धन की समस्या तुरंत जो है दूर हो जाती है। तो इस तरह से सरलतम उपाय मैंने आपको बताया है। इससे पहले भी चैनल पर वीडियोज़ आ चुकी है, कृपया उन्हें देखिए और अपनी पूजा को संपन्न करें। हर हर महादेव।